नमस्कार मैं हूँ आरेन और आप वहीं समय आरेन 45 एजुकेसन पर तो बात करेंगे स्सेजीडी 2024 का रिजल्ट कब तक आएगा कटाप क्या रहने वाली है तो बात करें अगर रिजल्ट की तो रिजल्ट जो है आपका अप्रेल में ही आएगा ये तो तैय है और अप्रेल के सेकंड वीक में जो है आपका इसका रिजल्ट देखनें को मिलेगा यानि मान की चलिए कि आपका जो है 15 अप्रेल से पहले पहले जो है रिजल्ट आपका आजाएगा अगर बात करें SSC GD 2024 रिजल्ट की तो ये आपका 15 अप्रेल से जो है पहले आजाएगा हालां कि इसकी एंसर की जो है आदिली जारिक कर दी गई है और answer की पर आप लोग आपत्ती दर्ज कर सकते हैं आपत्ती दर्ज करने के लिए जो date दी गई थी वो थी 10 अप्रेल यानि 10 अप्रेल तक आप लोग आपत्ती दर्ज कर सकते हैं और अगर result की बात करें तो इस पर अभी कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है लेकिन अप्रेल सेकेंड वीक में इसका result जो है आजाएगा और अगर बात करें कटाव की तो कटाव क्या रहने वाली है अगर बात करें SC कटेगरी की 130 से 140 कटाव रहने वाली है HT कटेगरी की बात करें तो 120 से 130 EWS 135 से 145 ESM 71 से 181 OBC कटेगरी की बात करें तो 137 से 147 कटाव रहने वाली है और जनरल कटेगरी की बात करें तो 140 से 150 के 20 कटाव रहने वाली है अगर आप बात को जांकारी पसंद आये तो वीडियो लाइक करेंगा और चैनल को जरूर से सब्स्राइब बढ़ेगा